पिछले पाँच महीनों से इंडस्ट्री के एक आक्टर NCB की गिरफ्त में है इस आक्टर को NCB ने ड्रग्स मामले में दबोचा था राजस्तान से मुंबई लोटा ही था कि एरपॉर्ट से ही इस आक्टर को गिरफ्तार कर लिया गया था इनफाक्ट इस आक्टर ने NCB की गिरफ्त में रहते हुए भी जब इसे कौट ले जाया जा रहा था तो मीडिया के कैमराज के सामने चीच चीच कर बोला था कि कुछ नहीं है ऐसे ही भसाया जा रहा है यह एक्टर और कोई नहीं बलकि एक्स बिग बॉस कंटेस्टिंट एजास खान है एजास खान मार्च में अरेस्ट हो गए थे ड्रग्स मामले में अभी तक वो जेल में ही है हाला कि मल्टिपल टाइम्स एजास खान जो है बेल के लिए अपलाई कर चुके हैं लेकिन हर बार उनकी बेल जो है रद कर दी गई है और हर बार की तरह इस बार भी एजास खान को बेल मिली नहीं है आपको बता दे कि एजास खान के घर पर NCB की टीम ने रेट करी थी तब उनके घर से अलपरा जोलम नाम की टैबलेट्स मिली थी जो कि इंडिया में बैन है एजास खान का नाम NCB के सामने एक दूसरे पैडलर ने लिया था ये पैडलर इंडस्ट्री में कई सारे लोगों को ड्रग्स पहुचाता था शादा बटाटा करके ये पैडलर है जिसने उश्ताश के दौरान एजास का नाम लिया और बताया कि कैसे एजास जो है इंडस्ट्र के एक्टर्स को ड्रग्स पहुचाने का काम करता है जहाए एक तरफ NCB ने दावा किया था कि एजास के ना सिर्फ बॉलिवुड में लिंक है बलकि खुद भी अपने पास ड्रग्स रखता था वहीं एजास का कहना है कि NCB को उनके घर से कुछ नहीं मिला है और तो और उन्ह को बता दे कि गिरफतारी के कुछी दिनों बात एजास खान का जब कोविड टेस्ट करवाया गया तो वो टेस्ट पॉजिटिव आया जिसके बाद हॉस्पिटल में उनका ट्रीटमेंट चला और यह सारा ट्रीटमेंट NCB की गिरफत में रहते हुई ही हुआ है